Hello everyone, welcome to our YouTube channel Sanra Advance Education. This is Treasure of Nature, a book of environment studies of class 3rd, and my name is Jyoti and today I am going to teach you lesson 14 in this book. बच्चों ये Class-3 की environmental studies यानी कि EVS की बुक है जिसका नाम ट्रेजर ऑफ नेचर है और आज इस बुक में हम लेसन 14 की रीडिंग करने वाले हैं। रीडिंग के साथ साथ हम करेंगे बुक पार्ट और क्वेश्चन आंसर भी। तो आप अपने साथ अपने बुक और नोटबुक भी लेकर के बैठे, पेंसिल इरेजर वगैरह लेकर के बैठे ताकि आप बुक पार्ट को बुक में और क्वेश्चन आंसर को अपने नोटबुक में नोट कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं चैप्टर को। ये इस बुक की कंटेंट लिस्ट है और हम अभी तक इसमें Chapter-13 तक कवर कर चुके हैं। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं यूनिट 6 जिसमें हम पढ़ेंगे एनिमल किंगडम के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं चैप्टर को। This is the Chapter-14 and the name of the chapter is Animals Around Us. बच्चों इस चैप्टर में हम आज अपने आसपास के एनिमल्स के बारे में पढ़ने वाले हैं। लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स हैं इस चैप्टर के टाइप्स ऑफ एनिमल्स, एनिमल्स के प्रकार के बारे में जानेंगे हम, कितने तरह के होते हैं ये। Habit, food habit of animals, animals की फूड हैबिट के बारे में जानेंगे। हैबिटेट ऑफ एनिमल, एनिमल का जो हैबिटेट है, वास है, कहाँ वो रहते हैं, इसके बारे में जानेंगे। सेविंग एनिमल्स, किस तरीके से एनिमल्स की रक्षा की जा सकती है, बचाव किया जा सकता है, इन सब के बारे में आज के चैप्टर में हम पढ़ने वाले हैं। सेल्फ सर-, सेल्फ सर्वे करने, कर लेते हैं चैप्टर स्टार्ट करने से पहले। Can you tell how these animal help you, क्या आप बता सकते हैं कि ये जो एनिमल आपको पिक्चर में दिख रहे हैं ये आपको कैसे हेल्प करते हैं? कमेंट बॉक्स में इनके आंसर आपको देने हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं चैप्टर को। Animals are an important part of our world. बच्चों जो जानवर हैं, एनिमल्स हैं, वो हमारे वर्ल्ड का, संसार का बहुत ही अभिन्न अंग है, बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा है। Animals are found almost everywhere in plains, mountain, deserts, forest, water bodies and even in our homes. जो एनिमल्स हैं वो, अ, लगभग सब जगह हमें देखने को मिल जाते हैं, चाहे प्लेन्स है, माउंटेन है, चाहे रेगिस्तान है, जंगल है, पानी है, यहाँ तक कि हमारे घर में भी हमें जानवर देखने के लिए मिल जाते हैं। The place where an animal lives is called its habitat. वो जगह जहाँ पर एक जानवर या कोई भी जानवर रहता है उस जगह को हैबिटेट कहा जाता है, प्राकृतिक वास या उस, अ, जानवर के रहने की जगह कहा जाता है। बात करते हैं टाइप्स ऑफ एनिमल्स की। वेरी बिग एनिमल्स, बहुत बड़े जानवर। Giraffe is the tallest animal growing to, growing to more than 5 metres. जो जिराफ है वो बहुत ज़्यादा लंबा जानवर है, टॉलेस्ट एनिमल है और इसकी जो लंबाई है वो लगभग 5 मीटर तक हो जाती है।
African anim-, African elephant is the largest land animal, growing as tall as 4 meters and weighing about 1500 kilograms. African जो एलिफेंट है वो भी बहुत बड़ा एनिमल है और इसकी जो लंबाई है वो लगभग 4 मीटर तक जाती है और इसमें जो वज़न होता है वो लगभग 1500 किलोग्राम तक हो जाता है। The blue whale is the largest animal in the world. जो ब्लू व्हेल है वो संसार में सबसे बड़ा एनिमल है। The this aquatic animal can grow to be over 30 meters long and can weigh more than 150 ton. इसका जो, इसकी जो लंबाई है वो लगभग 30 मीटर्स तक जाती है, हो जाती है और इसका जो वेट है वो लगभग 150 टन तक हो जाता है। The biggest bird living on the earth is the ostrich weighing about 150 kilograms. और पृथ्वी पर सबसे बड़ा जो पक्षी है, जीवित पक्षी है, वो ऑस्ट्रिच है और इसका जो वेट है वो लगभग 150 किलोग्राम तक हो जाता है। ये वो एनिमल्स हैं जिनके बारे में हमने अभी पढ़ा, giraffe, African elephant, blue whale and ostrich. बात करते हैं बिग एनिमल्स की। बिग एनिमल्स कौन से एनिमल होते हैं? Tiger is the largest cat reaching a total body length of up to 3.5 meters. Tiger जो है वो लार्जेस्ट कैट है जिसकी लंबाई, जिसकी जो बॉडी लेंथ है वो लगभग 3.5 मीटर तक पहुँच जाती है। Lion weight, lion weigh, weigh between 130 kilogram to 180 kilogram. जो लोयन है उसका वेट लगभग 130 ग्राम से लेकर के 180 ग्राम तक हो जाता है। Lion is the second largest cat after tiger. और जो लोयन है वो, अ, सेकेंड लार्जेस्ट कैट है टाइगर के बाद। Bear is the, bear is also a big animal. इसके अलावा जो बियर है वो भी एक बड़ा जानवर है। स्मॉल एनिमल के बारे में बात करते हैं। Cat, dog and rabbit are small animal. Cat, dog और रैबिट जो है वो स्मॉल एनिमल है, छोटे जानवर हैं। बात करते हैं वेरी स्मॉल एनिमल के बारे में। Bees, mosquitoes and worms are among the smallest creature on earth. Bees जो होती हैं, मक्खियाँ जो होती हैं और मॉस्किटोज़ हैं और जो कीड़े मकोड़े होते हैं वो सभी पृथ्वी पर सबसे छोटे क्रिएचर्स के रूप में स्मॉलेस्ट एनिमल की कैटेगरी में आते हैं।
फूड हैबिट्स ऑफ एनिमल, बात करते हैं एनिमल्स की फूड हैबिट्स के बारे में। Animals like the tiger and leopard which hunt and eat the flesh of other animal are called carnivores. ऐसे जानवर जैसे टाइगर है, लियोपार्ड है, ये क्या करते हैं, दूसरे जानवरों का शिकार करते हैं और उनका मांस खाते हैं। तो ऐसे जानवरों को हम मांसाहारी जानवर कहते हैं। वो जानवर जो दूसरे जानवरों का मांस खाते हैं तो उनको क्या कहते हैं, carnivores या मांसाहारी। Animals like the deer and giraffe eat plants and are called herbivores. ऐसे जानवर जैसे हिरन है या फिर जिराफ है, ये पेड़ पौधे खाते हैं, तो ऐसे जानवरों को हर्बीवर्स या शाकाहारी जानवर कहते हैं। Bear, crow and even human are humans eat both meat and plants. Bear, crow जो कुआ होता है, और इसके अलावा जो ह्यूमन बींग्स हैं वो भी मीट और प्लांट दोनों को खाते हैं, इसलिए इनको they are known as omnivores. इस तरीके के जो, जो प्राणी मांस और पेड़ पौधे दोनों खाते हैं वो omnivores की या सर्वाहारी की कैटेगरी में आते हैं। Animals like the hyena and vulture do not hunt but eat the leftovers of the meat eaters and are called scavengers. देखिए ऐसे ऐसे जो जानवर होते हैं जैसे हेना है या फिर वल्चर है, ये जानवरों को, जानवर का शिकार नहीं करते हैं, लेकिन जो मीट ईटर है, जो मांस खाने वाले जानवर हैं, उनसे जो बचा हुआ मांस होता है उसको ये खाते हैं। मतलब एक तरीके से जो बचा हुआ होता है उन्होंने छोड़ दिया है तो वो गंदगी फैलाएंगे तो उसको वो खाते हैं। तो ऐसे जो जानवर होते हैं इनको स्केवेंजर कहा जाता है या प्रकृति के जो सफाई कर्मी हैं इनको कहा जाता है, क्योंकि जो गंदगी फैली रहती है दूसरे जानवरों से उसको ये साफ़ करने का काम करते हैं। चलिए बात करते हैं हैबिटेट के बारे में, habitat of animals. Land animal, बात करते हैं पहले लैंड एनिमल्स के बारे में। Animals which live on which live on land are called land animal. ऐसे जानवर जो भूमि पर रहते हैं, लैंड पर रहते हैं, ऐसे एनिमल को लैंड एनिमल कहा जाता है। They have some special body features because of which they are able to live on land. इस तरीके के जो एनिमल होते हैं उनका जो बॉडी फीचर्स होते हैं वो इस तरीके के होते हैं कि वो उनको ज़मीन पर या भूमि पर रहने योग्य बनाते हैं, वो जो भूमि पर आसानी से रह सकते हैं। They move on land with the help of limbs. ये जो भूमि पर मूव करते हैं अपने लिम्ब की हेल्प से। लिम्ब क्या होते हैं, जो हमारे लेग और आर्म्स होते हैं, दोनों मिलकर के लिम्स कहे जाते हैं। तो ये पृथ्वी पर इन दोनों की हेल्प से, मतलब लिम्ब की हेल्प से मूव करते हैं। They have lungs to breathe, सांस लेने के लिए इनमें फेफड़े होते हैं, लंग्स होते हैं। Rabbit, bear, deer, tiger and yak are example of animals that live on land. Rabbit, bear, deer, tiger और याक जो हैं ये इस तरीके के जानवरों के एग्जाम्पल हैं जो भूमि पर रहते हैं, ज़मीन पर रहते हैं। बात करते हैं एक्वाटिक एनिमल के बारे में, क्या होते हैं ये पढ़ते हैं। Some animals such as fish, octopus and whale live under water. कुछ एनिमल ऐसे होते हैं जैसे मछली है, ऑक्टोपस है या फिर वेल है, ये पानी के अंदर रहते हैं। They are called aquatic animal. और इस तरीके के जो जानवर होते हैं जो पानी में रहते हैं इनको एक्वाटिक एनिमल या फिर जलीय जीव कहा जाता है। Animals live both animals which live both on land and under water. ऐसे जानवर जो दोनों दोनों जगह पर रह सकते हैं, पानी में भी और ज़मीन पर भी। चलिए बात करते हैं इनके बारे में। इनको एम्फीबियंस कहा जाता है। There are some animals that can live both on land and under water. देखिए कुछ जानवर ऐसे होते हैं जो दोनों जगह रह सकते हैं, पानी में भी और ज़मीन पर भी। जैसे फ्रॉग है, टॉड है, इसके अलावा सैलोमेंडर है, इस can live both under water and on land. ये सभी जो जीव हैं जैसे फ्रॉग है, टोड है, फिर सैलोमेंडर है, इस तरीके के जो जानवर हैं वो दोनों जगह पर रह सकते हैं, ज़मीन पर भी रह सकते हैं, पानी में भी रह सकते हैं। तो इस तरीके के जो जानवर हैं इनको एम्फीबियंस कहा जाता है। सेविंग एनिमल्स के बारे में बात करते हैं, किस तरीके से इनको इनका बचाव किया जा सकता है। Animals are an important part of our environment and have a right to live and enjoy life on earth as we human being humans have. जानवर भी हमारे पर्यावरण का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है, उनको भी पृथ्वी पर रहने का और अपनी लाइफ को एंजॉय करने का पूरा हक है, पूरा राइट है, जैसा कि हम लोगों को है। However, wild animals are in danger all over the world as they are being killed by man to fulfill their own needs. हालांकि मतलब इन लोगों को भी हम लोगों की तरह जीने का पूरी तरीके से अधिकार है। हालांकि आज के समय में जो जंगली जीव हैं, जंगली जानवर हैं, उनका वो आज के समय में डेंजर में है, सुरक्षित नहीं है पूरे संसार में, क्योंकि हम लोगों के द्वारा, मनुष्यों के द्वारा अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए इनको मारा जा रहा है। They are being hunted and killed for fun and also for their body parts such as tusk, skin, horn etcetera.
इनका शिकार किया जाता है और उनको मारा जाता है। मनोरंजन के लिए भी इनका शिकार किया जाता है या मारा जाता है, या फिर इनके जो बॉडी पार्ट्स हैं, जैसे कुछ जानवर होते हैं उनके दांत, जैसे हाथी है तो उसके दांत जो होते हैं बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, उसके लिए हाथियों को मार देते हैं, स्किन के लिए और हॉर्न वगैरह के लिए भी इनको मार दिया जाता है। तो इस तरीके से जो जंगली जानवर हैं, जंगलों में रहने वाले जानवर हैं, वो सुरक्षित नहीं हैं। एक्टिविटी सेशन में देख लेते हैं। Do you have pet at home? क्या आपके पास, आपके घर पर पेट है? If you have one, यदि आपके पास है, how do you look after it? तो आप उसका ध्यान कैसे रखते हैं? कमेंट बॉक्स में इसका आंसर देना है। चलिए बात करते हैं एक्सरसाइज की। Choose the correct option. Correct option आपको चूज़ करना है। डियर आर हर्बीवोर एनिमल. जो डियर है वो एक शाकाहारी जानवर है। Giraffe has a long neck. जो जिराफ है उसकी एक लंबी गर्दन होती है। कैट्स आर स्मॉल एनिमल. जो बिल्ली है वो एक छोटा जानवर है। Omnivore animal animals eat both plants and flesh of other animal. जो ओमनीवोर होते हैं वो प्लांट भी खाते हैं और जानवरों का मांस भी खाते हैं, मतलब मांसाहारी और शाकाहारी दोनों ही, मतलब पेड़ पौधे भी खाते हैं और मांस भी खाते हैं, तो उनको क्या कहते हैं? ओमनीवोर बोलते हैं। Fish is an aquatic animal. मछली एक एक्वाटिक एनिमल है, जलीय जीव है। Fill in the blanks using the help box. Help box का यूज़ करके फिल इन द ब्लैंक्स को फिल करना है। Habitat, living place of an animal. किसी हैबिटेट क्या होता है? किसी जानवर के रहने की जगह को हैबिटेट कहा जाता है। Rabbit, deer, bear, tiger and yak are live on land. Rabbit, deer, bear, tiger, yak वगैरह ये कहाँ रहते हैं? ज़मीन पर रहते हैं, भूमि पर रहते हैं। Frog is an amphibian animal. जो फ्रॉग है वो एक एम्फीबियन है क्योंकि वो पानी और भूमि दोनों जगह पर रह सकता है। Lion, tiger, cheetah and crocodile are the example of carnivore animal. Lion, tiger, cheetah और क्रोकोडाइल किसके एग्जाम्पल है? कार्निवोर के, ये मांसाहारी हैं। ऑक्टोपस लिव अंडर वाटर। जो ऑक्टोपस है वो पानी के अंदर रहता है। बात करते हैं ट्रू फॉल्स की। Animals which live on land are called aquatic animal. ऐसे जानवर जो ज़मीन पर रहते हैं उनको जलीय जीव कहा जाता है, तो ये फॉल्स है, उनको जलीय जीव नहीं कहा, कहा जाता, लैंड एनिमल कहा जाता है। ओमनीवोर एनिमल्स ईट प्लांट। जो सर्वाहारी होते हैं वो प्लांट खाते हैं, तो क्या केवल प्लांट खाते हैं? नहीं, वो दोनों खाते हैं, मांस भी खाते हैं और प्लांट भी खाते हैं, तो ये भी फॉल्स है। Cat is a wild wild animal. क्या कैट एक वाइल्ड जंगली जानवर है? तो ये गलत है, कैट एक जंगली जानवर नहीं है, फॉल्स है ये। All animals same in size. सभी जो जानवर हैं उनका साइज सेम होता है, तो ये भी फॉल्स है, अलग अलग साइज के होते हैं animals. Whale is a land animal. जो वेल है वो एक लैंड एनिमल है, तो ये भी फॉल्स है। वेल एक एक्वाटिक एनिमल है, ना कि land animal.
चलिए बात करते हैं क्वेश्चन आंसर्स की। What are land animals, give two examples. Land animal क्या है, दो एग्जाम्पल आपको बताने हैं। Animals which lives on land and, देखिए यहाँ पर ऐसा आपको नहीं लगाना है क्योंकि ये प्लूरल है, एनिमल या तो एनिमल होना चाहिए था, ये एनिमल्स विच लिव, तो यहाँ पर ऐसा आपको यहाँ से हटाना है इसको। Animals which live on land are called land animals. ऐसे जानवर जो ज़मीन पर रहते हैं ऐसे जानवरों को लैंड एनिमल कहा जाता है। रैबिट, बियर, डियर इसके कुछ एग्जाम्पल हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। Write three eating habit of animals, give one example of each. आपको तीन ईटिंग हैबिट लिखनी है एनिमल्स की और प्रत्येक के एक एक एग्जाम्पल लिखना है। There are three main eating habits in animals. तीन तरह की ईटिंग हैबिट होती है एनिमल्स में। सबसे पहला herbivores कौन से होते हैं? Cow, deer etcetera, E T C आप सी यहाँ पर मेंशन कर लेंगे। herbivores जो शाकाहारी होते हैं, काउ, डियर एक्सेट्रा। carnivores जो मांसाहारी होते हैं, टाइगर, लॉयन। omnivores जो दोनों चीज़ खाते हैं, मांस भी खाते हैं और प्लांट भी खाते हैं, जैसे क्रो और बियर। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। What are herbivores animal? Herbivores animal क्या है? Herbivores are the animals that eat only plants. Herbivores वो जानवर होते हैं जो केवल पेड़ पौधे खाते हैं या उनसे मिल, मिलने वाले प्रोडक्ट खाते हैं। What are aquatic animals? Aquatic animals क्या हैं? Animals that live in water are called aquatic animal. ऐसे एनिमल, ऐसे जानवर जो पानी के अंदर रहते हैं, ऐसे जानवरों को एक्वाटिक एनिमल कहा जाता है। How do we save animals? Give any one statement. जानवरों को कैसे बचा सकते हैं, बचाया जाता है, उसके लिए आपको एक स्टेटमेंट लिखना है। तो कैसे हम बचा सकते हैं? We should not kill और हंट देम। हमें उनको, we should not kill और hunt them for our entertainment. हमें उनको अपने मनोरंजन के लिए मारना या फिर उनको हर्ट करना नहीं चाहिए। We should take care of animals, और हमें उनकी देखभाल करनी चाहिए, उनका ध्यान रखना चाहिए। तो ये था आज का चैप्टर। आई होप आपको समझ में आया होगा। इसमें एक्टिविटी सेशन में कुछ थिंक बियॉन्ड एंड आंसर लिखा हुआ है, देख लेते हैं इसको। Why do animals move one from one place to another? जो जानवर हैं वो एक जगह से दूसरी जगह पर क्यों जाते रहते हैं, क्यों जाते हैं? तो उसका आपको रीज़न लिखना है। लाइफ स्किल में एक पॉइंट दिया है। Cutting of trees has rendered many animals homeless. देखिए पेड़ों का कटना जो है वो बहुत ज़्यादा, बहुत सारे जानवरों के लिए उनका मतलब वो होमलेस हो गए हैं। पेड़ों के कटने से बहुत सारे जो जानवर हैं वो होमलेस हो गए हैं, उनके घर छिन गए हैं। Since earth is the home of animals, Just at as it ours. We should avoid cutting down trees. जो पृथ्वी है वो जिस तरीके से हमारा घर है उसी तरीके से जानवरों का भी घर है, इसीलिए पेड़ पौधों को हमें काटना अवॉइड करना चाहिए या पेड़ पौधों को हमें काटना नहीं चाहिए। तो ये था आज का चैप्टर। आई होप आपको समझ में आया होगा। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना, अच्छी लगी तो लाइक भी करना, और अगर आप हमारे YouTube चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को, को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.